सुजलॉन क्या निवेशित रहे या फिर इसमें स्मार्टनेस और ज्यादा ये होगी कि हर लेवल पर प्रॉफिट बुक करते रहें और थोड़ा सा नीचे करेक्शन पर फिर से लें इसको?
दो तीन बातें कहना चाहूँगा, अगर आप अनुमति दे तो अभिषेक भाई।
जी बिल्कुल सर, अनुमति है आपको।
पहले तो <laughs> पहले तो सुजलॉन पर कवरेज नहीं है, इसलिए विशेष रूप में टिप्पणी नहीं करूँगा, पहली बात। दूसरी बात, किसी भी निवेशक को अगर इस तरीके के खतरों के खिलाड़ी का खेल खेलना है तो इतिहास जान ले इस कंपनी का, दूसरी बात। तीसरी बात जो मैं नहीं कहना चाहूँगा क्योंकि काफी छोटे-छोटे निवेशक इस प्रकार के शेयर में आकर्षित हो जाता है। इसका दाम मेरे ख्याल से तीन या चार रुपया भी हुआ था, अगर मेरी याददाश्त सही है तो, और ये एक समय पर बुलंदियों पे कामकाज करता था। फिर बहुत सारा परिवर्तन हुआ है इस कंपनी में, लेकिन अनुशासन और रेगुलेशन ये कहता है हमारी अगर कवरेज नहीं है तो हम किसी भी प्रकार की टिप्पणी नहीं कर सकते। तो मैं I will reserve my comments Abhishek भाई, क्योंकि मैं किसी की भावनाओं पर ठेस नहीं पहुंचना चाहता।
ठीक है, ठीक है सर, एक ना टेक्निकल चेक ले लेते हैं, मतलब उससे भी चीजें समझ में आ जाएंगी। राहुल, ये जो मूवमेंट आपने देखी है सुजलॉन के शेयर में, मतलब एक कह सकते हैं कि वर्टिकल राइज है, मतलब कमाल की तेजी आई है और कहीं ना कहीं उसके फाइनेंशियल्स ने भी सपोर्ट किए हैं इस तेजी को, और सरकार के जो इनिशिएटिव्स हैं जो रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर वो भी काम आए हैं। ये दो चीजें रही हैं। चार्ट्स इसकी क्या आपको तस्वीर दे रहे हैं, यहां से भी कितना चलेगा शेयर ये?
तो एक्चुअली कितना चलेगा कहना बहुत मुश्किल हो जाता है इतने छोटे Stock में, बट मैं एक बेटर व्यू कहना चाहूंगा कि उनको एक स्टॉप लॉस रहने को कहिएगा, लगाने को कहिएगा 34.5 पे, 38 के आसपास शेयर चल रहा है। नॉर्मली छोटे stocks में स्टॉप लॉस अनफॉर्चुनेटली बड़े होते हैं। 34.5 पे एक स्टॉप लॉस रख के उनको होल्ड करने की सलाह मैं दूंगा। अभी भी पोटेंशियल लग रहा है चार्ट स्ट्रक्चर देख के अपसाइड की तरफ।
साढ़े चौंतीस सुजलॉन के लिए ये स्टॉप लॉस, आपको गेन्स हो रहे हैं, गेन को प्रोटेक्ट कीजिएगा, ये स्टॉप लॉस आप लगा के रखिएगा शेयर में। एक छोटा।